तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मार्केट पे मौजूद सभी आईपीओ के हम लोग GMP प्राइस के बारे में जानेंगे। इसके साथ ही हम लोग ये भी कैलकुलेशंस करने की कोशिश करेंगे कि अगर आप इन आईपीओ के अंदर अप्लाई करते हैं और आपको यहाँ से अलॉटमेंट मिल जाती है तो एक लोट की मदद से आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है। इसके साथ ही आज की डेट में जो भी आईपीओ क्लोज हुए उनके अंदर सब्सक्रिप्शन कितना आया है और इन आईपीओ के अंदर आपके अलॉटमेंट मिलने के चांसेस क्या है, इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपके आईपीओ के अंदर अलॉटमेंट के चांस के बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं। किसी भी आईपीओ का GMP चेक करने के लिए हम लोग एक वेबसाइट की हेल्प लेते हैं जिसका नाम है मनी मिंट आइडिया डॉट कॉम। आपको गूगल के अंदर सर्च कर देना है मनी मिंट आइडिया डॉट कॉम। जैसे ही यहाँ पे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे देखिए पहले नंबर पे आपको ipo gmp today दिखेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे सभी आईपीओ का GMP प्राइस यहाँ पे आपको शो कर दिया जाएगा। पहली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर धारीवाल क्रॉप का आईपीओ हमें देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ फर्स्ट अगस्त से लेके फाइव अगस्त के बीच ओपन रहने वाला है। आज की रेट में GMP प्राइस तिरसठ रुपए चल रहा है, एक सौ छह रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लोट के अंदर आपको बारह सौ शेयर मिलेंगे। आठ अगस्त को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में एक लोट के अंदर पिचहत्तर हजार छह सौ रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो एक सौ उनसत्तर रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर सेगल इंडिया का आईपीओ हमें देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ फर्स्ट अगस्त से लेके फाइव अगस्त के बीच ओपन रहने वाला है। आज की डेट में GMP प्राइस इकसठ रुपए चल रहा है, चार सौ एक रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लोट के अंदर आपको सैंतीस शेयर मिलेंगे। आठ अगस्त को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में एक लोट के अंदर दो हजार दो सौ सत्तावन रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो चार सौ बासठ रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर पिक्चर पोस्ट स्टूडियो का आईपीओ हमें देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ सेकंड अगस्त से लेके सिक्स अगस्त के बीच ओपन रहने वाला है। आज की डेट में GMP प्राइस अठारह रुपए चल रहा है, चौबीस रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लोट के अंदर आपको छह हजार शेयर मिलेंगे। नौ अगस्त को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में एक लोट के अंदर एक लाख आठ हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो बयालीस रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर ओला इलेक्ट्रिक का आईपीओ हमें देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ सेकंड अगस्त से लेकर सिक्स अगस्त के बीच ओपन रहने वाला है। आज के डेट में इसका GMP प्राइस दस रुपए चल रहा है, छिहत्तर रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लोट के अंदर आपको एक सौ पंचानवे शेयर मिलेंगे। नाइन अगस्त को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज के डेट में एक लोट के अंदर एक हजार नौ सौ पचास रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो छियासी रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर एपकॉम होल्डिंग का आईपीओ हमें देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ सेकंड अगस्त से लेकर सिक्स अगस्त के बीच ओपन रहने वाला है। आज के डेट में इसका GMP प्राइस एक सौ रुपए चल रहा है। एक सौ आठ रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लोट के अंदर आपको बारह सौ शेयर मिलेंगे। नाइन अगस्त को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में एक लोट के अंदर एक लाख उनसत्तर हजार दो सौ रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो दो सौ उनपचास रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर फर्स्ट क्राई का आईपीओ हमें देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ छह अगस्त से लेकर आठ अगस्त के बीच ओपन रहने वाला है। आज के डेट में GMP प्राइस एक सौ एक रुपए चल रहा है। चार सौ पैंसठ रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लोट के अंदर आपको बत्तीस शेयर मिलेंगे। तेरह अगस्त को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में एक लोट के अंदर तीन हजार दो सौ छियानवे रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें पांच सौ अड़सठ रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो Unicommerce esolution का आईपीओ हमें देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ छह अगस्त से लेकर आठ अगस्त के बीच ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इसका GMP प्राइस इकतीस रुपए चल रहा है। एक सौ आठ रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लोट के अंदर आपको एक सौ अड़तीस शेयर मिलेंगे। तेरह अगस्त को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में एक लॉट के अंदर चार हजार दो सौ अठहत्तर रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो एक सौ अड़तीस रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो स्टेटिक इंजीनियर्स का आईपीओ हमें देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ आठ अगस्त से लेकर बारह अगस्त के बीच ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इसका GMP प्राइस फिफ्टी नाइन रुपीज दिखा रहा है। फिफ्टी एट रुपीज इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लोट के अंदर आपको दो हजार शेयर मिलेंगे। सोलह अगस्त को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में एक लोट के अंदर एक लाख अठारह हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो एक सौ सत्रह रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये सभी आईपीओ के GMP प्राइस है। आप खुद भी मनी मिंट आइडिया के ऊपर कभी भी इनको चेक कर सकते हैं। GMP price Money Mint Idea के ऊपर दिन में तीन से पांच बार आपको अपडेट होते देखने को मिल जाएगा। अभी हम लोग उन आईपीओ की बात कर लेते हैं जो आज की डेट में क्लोज हुए। इसके साथ ही आज की डेट में जो आईपीओ ओपन हुए उन आईपीओ के अंदर कितना सब्सक्रिप्शन हमें देखने को मिला, अभी के लिए हमें उन आईपीओ के अंदर अप्लाई करना चाहिए या हमको उन आईपीओ को जो है अवॉइड करना चाहिए। तो अगेन हम लोग मनी मिंट आइडिया के होम पेज के ऊपर चलेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको नीचे स्क्रॉल करना है, then यहाँ पे मनी मिंट आइडिया के होम पेज के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप होम पेज के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए आईपीओ सब्सक्रिप्शन आपको देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप आईपीओ सब्सक्रिप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे देखिए आज की डेट में हमें काफी सारे आईपीओ बंद होते देखने को मिले हैं, तो सभी की डिटेल्स यहाँ पे आप देख सकते हैं और आपके अलॉटमेंट के चांसेस क्या है आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही आज की डेट में हमें कुछ आईपीओ ओपन होते देखने को मिले हैं, तो इनके अंदर कैसी डिमांड हमें देखने को मिली है। इसके साथ ही यहाँ पे देखिए काफी सारे आईपीओ अभी के टाइम में ओपन है, तो इनके अंदर कैसी डिमांड चल रही वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। ओला इलेक्ट्रिक का देखना चाह रहे हैं तो यहाँ आप सब्सक्रिप्शन देख सकते हैं, काफी कम सब्सक्रिप्शन है। एपकॉम का देख सकते हैं, यहाँ पे ये आईपीओ ओवर सब्सक्राइब हो चुका है। इसके साथ ही धारीवाल क्रॉप यहाँ पे 9.97 टाइम ओवर सब्सक्राइब हो चुका है। दोस्तों अगर आप एक बिगिनर्स है और आप फर्स्ट टाइम किसी एसएमई आईपीओ के अंदर अप्लाई करने के बारे में सोच रहे हैं तो यहाँ पे देखिए आपको एक चीज ध्यान रखना है, खासकर एसएमई आईपीओ के लिए बता रहा हूँ, उस आईपीओ के अंदर कोई भी पोर्शन होना चाहिए। इसके साथ ही जो आईपीओ का सब्सक्रिप्शन रहेगा वो 50 टाइम से ज़्यादा ओवर सब्सक्राइब होना चाहिए, ठीक है। जब तक आईपीओ 50 टाइम से ज़्यादा ओवर सब्सक्राइब ना हो आप उसके अंदर अप्लाई कभी भी मत कीजिएगा, नहीं तो आप बहुत बुरी तरीके से फंस जाएंगे। देन आपकी कैपिटल एक दिन के अंदर आपको बड़े बड़े लॉस भी देखने को मिल सकते हैं। तो जो मैंने आपको बेसिक पॉइंट बताया आप उनको फॉलो करेंगे। देन हम अभी बात कर लेते हैं आपके अलॉटमेंट चांसेस की। तो आपको अपना अलॉटमेंट चांस देखने के लिए यहाँ पे देखिए किसी भी आईपीओ के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, इसके अंदर काफी अच्छा सब्सक्रिप्शन है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आपको नीचे आना है। जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए कितने शेयर के लिए यहाँ पे बिडिंग लग चुकी है और यहाँ पे एस्टिमेटेड नंबर जो भी आपको दिखेगा। और अगर पॉइंट में नंबर आता है तो यहाँ पे आप मान लीजिएगा अठारह एप्लीकेशन में से एक एप्लीकेशन को इसके अंदर अप्रूवल मिलने वाला है। इसके साथ ही एक मेन लाइन कैटेगरी का आईपीओ हमें क्लोज होते देखने को मिला है अकुम्स ड्रग्स का। इसके अंदर अगर मैं आपके अलॉटमेंट चांस की बात करूं तो मोटा माटी इक्कीस एप्लीकेशन में से एक एप्लीकेशन के अंदर अलॉटमेंट मिलने वाली है। तो आप लोगों ने कितनी एप्लीकेशन के अंदर अप्लाई किया है उस हिसाब से आप कैलकुलेशंस करके देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप इजीली मनी मिंट आइडिया के ऊपर सारी अपडेट चेक कर सकते हैं। किसी भी आईपीओ से रिलेटेड, आईपीओ से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आपको इस सिंगल वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी। आपको अल्तू फालतू की वेबसाइट के ऊपर नहीं जाना है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को काफी अच्छा लगा होगा। फिर भी ipo gmp से रिलेटेड आपका कोई सवाल है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करूंगा एक जेन्युइन रिप्लाई देने की। चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।